Ram Ram, जय हिंद। स्वागत है एक बार फिर से Sarkari Skool में। हम यहाँ पे यार आज बात करेंगे दो वैकेंसी के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में है और आगे आने वाले वीडियोस में बहुत सारी चीज़ें तुम समझने वाले हो इन वैकेंसीज़ के बारे में। और ये वैकेंसी है किसकी? एक तो है यूपी पुलिस कांस्टेबल, ठीक है, और एक है एसआई, उत्तर प्रदेश पुलिस दरोगा, उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी, नागरिक आरक्षी, ठीक है। हम यहाँ पे बात करेंगे कांस्टेबल और एसआई के बारे में। देखो तुम्हें भी पता होगा, तुमने वीडियोस तो काफ़ी सारे देखे होंगे कि कांस्टेबल की वैकेंसी लगभग पचास हज़ार के ऊपर है और जो एसआई की वैकेंसी है वो लगभग तीन हज़ार के ऊपर है। अब क्या ये वैकेंसी आएगी? हंड्रेड परसेंट आएगी, ठीक है। कब आएगी उसके बारे में बात करेंगे और क्या करना है आगे, हमारी अप्रोच क्या रहनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। क्या दोनों एग्जाम की तैयारी एक साथ कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। देखो ये जो वैकेंसी है कांस्टेबल की और एसआई की, इसके लिए ये आने की सबसे बड़ी वजह एक ये भी है, जो यूपी है वो भाजपा की सरकार है और सेंट्रल में भी भाजपा है, तो वो एक कॉम्बिनेशन जो डबल इंजन वाला है, डबल इंजन को चलाने के लिए यूथ चाहिए, डबल इंजन को चलाने के लिए यूथ चाहिए, यूथ को चाहिए नौकरी। तो चुनाव के पहले बहुत बड़ी संभावनाएं हैं कि वैकेंसी क्लियर करा दी जाए, बहुत बड़ी संभावनाएं हैं। और इन वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है, लेकिन वो समझ लेना कि लास्ट एंड तक आएगा, इस ईयर के लास्ट एंड तक, मतलब कि दिसंबर तक आएगा, उसके पहले नहीं आने वाला है। ये भी कान खोल के सुन लो, लास्ट एंड तक आएगा, ये पक्का है, ठीक है। अब यहाँ पे हम मेन बात यहाँ पे क्या कर रहा है, देखो जिन्होंने लेट कर दिया अब वो लेट ही रहेंगे, क्योंकि बहुत से लड़के ऐसे हैं जिन्होंने तैयारी ऑलरेडी शुरू कर दी है। जो ये कांस्टेबल की भर्ती है, जो एसआई की भर्ती है, इन दोनों की अगर हमें तैयारी करनी है तो क्या दोनों की तैयारी हम साथ साथ कर सकते हैं? हम साथ साथ है, साथ साथ तैयारी कर सकते हैं। तो इसका देखो एकदम अनबायस्ड अगर हम बताएंगे तो वो है नहीं। आप कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की तैयारी एक साथ नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर है ये। क्यों नहीं कर सकते हैं? देखो कांस्टेबल की भर्ती हमने भी दोनों बार निकाली है और एसआई का पेपर हम देने नहीं गए थे। दोनों भर्तियां जमीन आसमान का फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है। एसआई का पेपर बिल्कुल इजी नहीं आता है और कांस्टेबल का पेपर भी बिल्कुल इजी नहीं आता है, और दोनों पार्ट वेज हैं, मतलब अलग अलग दिशा की ओर चले जाते हैं दोनों एग्जाम। तो इसलिए सबसे पहली बात तो ये तुम्हें डिसाइड करना पड़ेगा कि तुम्हें किस एग्जाम की तरफ बढ़ना है। क्यों? अगर तुम कांस्टेबल की तरफ बढ़ते हो तो तुम्हारा एक सिलेबस अलग होगा, ठीक है, एग्जाम का लेवल अलग होगा, पैटर्न अलग होगा और तैयारी अलग होगी, मतलब सारी चीज़ें तुम्हारी अलग होंगी। जब तुम एसआई की तैयारी करते हो इसमें सिलेबस थोड़ा सा अलग होता है, आईपीसी, सीआरपीसी, मूल विधि, संविधान, पता नहीं कितनी पचहत्तर चीज़ें एक्स्ट्रा जुड़ जाती हैं, तो बहुत सी चीज़ें इसमें जो होती हैं वो एड ऑन हो जाती हैं। तो अगर तुम इस लिमिटेड तैयारी के साथ इस एग्जाम को फोड़ने वाले हो तो ऐसा तो नहीं होने वाला है। और तुम जब इसकी ज़्यादा तैयारी करके तुम सोचो कि अगर एसआई की तैयारी करें तो कांस्टेबल भी निकल जाए, ऐसा भी नहीं होने वाला है। वो सिर्फ तुम्हें एक लालच दिया जाता है कोचिंग के द्वारा कि तुम एसआई का बैच ज्वाइन कर लो, कांस्टेबल तुमसे हो जाएगा, नहीं हो पाएगा।
जिनको भी यार देखो एक नौकरी चाहिए सिर्फ, ठीक है, एक नौकरी चाहिए, कैसे भी कोई नौकरी मिल जाए कि बस उनको, उनको नहीं मतलब है एसआई और उससे, बस उनको एक वर्दी चाहिए या फिर एक सेटल होना है कुल मिला के, तो हम ये कहेंगे कांस्टेबल की तरफ जाओ, क्योंकि कांस्टेबल की नौकरी लेना थोड़ा सा कंपैरेटिवली आसान होता है अगर हम बात करें सब इंस्पेक्टर की। ये बात बिल्कुल सच है कि अगर आप कांस्टेबल की तरफ बढ़ते हो तो एसआई की पोस्ट से तो बेहतर, मतलब बेहतर तो नहीं कहेंगे, एसआई की पोस्ट से आसान होता है। ये नहीं होता है कि इस लेवल का पेपर आएगा कि कर नहीं पाओगे, फिजिकल भी ठीक ठाक होता है, कोई दिक्कत, फिजिकल तो दोनों में ही बराबर है। लेकिन जब तुम तैयारी करते हो इसकी, किसकी, कांस्टेबल की, तो इसका सिलेबस उतना वास्ट नहीं है, इसका सिलेबस उतना डीप नहीं है और इसमें कंपटीशन उतना नहीं है। समझ रहे हो बात को? क्योंकि एसआई वाले में बहुत सी जनता आती है। सबसे बड़ा डिफरेंस होता है पाँच साल का, सबसे बड़ा डिफरेंस होता है पाँच साल का, और इस पाँच साल में लोगों ने बहुत पढ़ाई की होती है। तुम कांस्टेबल में एज लेके आते हो तेईस और उसमें लेके आते हो सत्ताईस अट्ठाईस, पाँच साल का जो डिफरेंस है, ये पाँच साल में लोगों ने बहुत पढ़ाई की होती है, तो यहाँ पे कंपटीशन कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है। लेकिन कुछ लोग हैं, जैसे कि हमने कांस्टेबल नहीं ज्वाइन करा था, ठीक है, क्योंकि हमें ये नौकरी नहीं कर, हम नहीं कह रहे नौकरी बुरी, लेकिन हमें नहीं करनी थी। इसी तरीके हम तुम लोगों से बता रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको यार होता है कि कांस्टेबल नहीं करेंगे, वो अगर करेंगे एसआई करेंगे या बड़े लेवल की कोई तैयारी करेंगे, वो सिर्फ जाए एसआई की तरफ। लेकिन ध्यान ये रखना, अप्रोच एक ही तरफ होनी चाहिए। तुम अगर दोनों नाव में पैर रखने की कोशिश कर रहे हो कि एसआई करेंगे तो कांस्टेबल निकल जाएगा, ये किसी तरीके से पॉसिबल होने वाला नहीं है। थोड़ी भावनाओं पे काबू करो और ये देखो कि तुम्हारे लिए ज़रूरी क्या है, या फिर तुम्हारे लिए सिर्फ एक अभी नौकरी ज़रूरी है कि जल्दी मिल जाए तो हम कहेंगे कांस्टेबल की तरफ जा सकते हो कि तुम्हें सिर्फ उसी से मतलब है, बाकी आगे जाके तुम कुछ और उसकी तैयारी कर लेना। लेकिन अगर तुम्हें यही है कि यार हम कांस्टेबल तो नहीं करेंगे, हम एसआई करेंगे, तो सिर्फ एसआई करो। लेकिन ये मत, कोचिंग वाले आजकल तुम्हें पैकेज जो दे रहे हैं ना कि दोनों एग्जाम की तैयारी एक साथ कर लो, इतने रुपए में करा देंगे, मत जाना इस चक्कर में, मत पढ़ना, बिल्कुल मत पढ़ना इस चक्कर में, वरना बर्बाद हो जाओगे। ना तुम ये निकाल पाओगे एग्जाम, ना तो वो निकाल पाओगे। कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे सेपरेट वीडियोस में, क्योंकि इन दोनों एग्जाम के बारे में हम साथ में बात नहीं कर सकते हैं, हो ही नहीं सकती बात, क्योंकि दोनों का ही एक टेक्सचर अलग-अलग है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।